दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आलनाइन फ्रीलांस मारकेट प्लेसेज में बहुत सी जाब्स अवेलेबल हैं जिनके अंदर काम करके आप बहुत अच्छी अमाउंट कमा सकते हैं ग्राफिक डिजाइन इन ही तमाम सर्विसेज में से एक सर्विस है बलके अगर ये कहा जाए तो बिल्कुल भी गलत नहोगा कि ग्राफिक डिजाइन आलनाइन फ्रीलांस मारकेट पे बिकने वाली सबसे जादा बिकने वाली सर्विसेज में से एक सर्विस है जैसा कि हमारे स्कोर्स का मकसद भी यही है कि आप लोगों को आलनाइन फ्रीलांस मारकेट प्लेसेज पे एज़ा ग्राफिक डिजाइनर अच्छे तरीके से काम करना सिखाया जाए और इस काबल बनाया जाए कि आप आलनाइन फ्रीलांस मारकेट में काम करके ना सिर्फ अपना नाम कमा सकें बलके अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान का नाम भी रोशन कर सकें तो चले आए अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि हम लोग इस कोर्स के अंदर क्या सीखने वाले हैं और कैसे सीखने वाले हैं दोस्तों आप लोगों की असानी के लिए मैंने इस कूर्स को तीन बेसिक पोशिंस के अंदर डिवाइड कर रखा है इस में से जो सबसे पहला पोशिंस है वो है थेरी का जी नहीं बिलकुल भी मत घबराईए ना तो मैं आपको कोई किताबे रटवाने वाला हूं और नहीं कुछ याद करने के लिए कहूंगा दोस्तों आप लोगों को पता होगा किसी भी फील्ड के अंदर काम करने के लिए उसके कवाइद और जवाबत को समझना बहुत जरूरी होता है मिसाल के तोर पे अगर कोई शक्स डॉक्टर बनना चाहे या इंजिनियर बनना चाहे तो डेफिनेटली उससे पहले मेडिकल और इंजिनेरिंग के रूल्स और प्रिंसिपल्स को समझना होगा ग्राफिक डिजाइन के साथ भी बिल्कुल यही केस है अगर आप अच्छे ग्राफिक डिजाइनर बनना चाहते है और एक काम या आप ग्राफिक डिजाइनर के तोर पे काम करना चाहते है तो यह जरूरी है कि पहले आप ग्राफिक डिजाइन के उन तमाम कॉंसेप्स को समझ लीजिए कि जो आपको ग्राफिक डिजाइन में काम करने में मदद देंगे तो ये जो पहला portion है theory का इसके अंदर हम ग्राफिक डिजाइन के उन तमाम elements और principles को समझेंगे और सीखेंगे जिन को समझने के बाद आप ग्राफिक डिजाइन में बहुत असानी के साथ बहुत अच्छी जॉब्स कर सकते हैं इसके बाद हमारा second portion आता है software जी आप सब लोग जानते हैं graphic design software के बगार बिलकुल अधूरी है तो इस portion के अंदर हम लोग उन तमाम software को सीखने और समझने की कोशिश करेंगे जिन को learn करके आप लोग as a graphic designer बड़ा अच्छा काम कर सकते हैं जिन software's पे हमारा focus रहेगा उसमें Adobe Illustrator, Adobe Photoshop और Adobe In-Design शामिल है हम कोशिश करेंगे कि इन तमाम software's के अंदर मौझूद tools और तमाम important features को ना सर्फ समझे बलके उनको अच्छी तरीके से practice भी करें तो चलें अब चलते हैं हमारे score's के आखरी हिस्से की तरफ जिसका नाम है practice जी हाँ, जब आप लोग graphic design से जोड़े हुए तमाम एहम concepts को भी समझ चुके होंगे और graphic design में important software's को भी learn कर चुके होंगे तो फिर हम practice करेंगे उन तमाम assignments की और उन तमाम jobs की जिनका सामना आपको online freelance market में काम करते हुए करना पड़ सकता है जैसे के poster design करना, website design करना और बहुत सारी इसी दूसरी jobs जो के online freelance market में बड़ी असानी के साथ graphic designers के लिए available हैं यही नहीं, इसके इलावा end के अंदर मैं आप लोगों को कुछ ऐसी art movements और कुछ ऐसे graphic designers के बारे में भी information provide करूँगा जिनके बारे में जानके आप अपने graphic design के skill को और concepts को मजीद improve कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरह हमारा यह जो course है, यह एक blend साबित होगा theory का, यानि के concepts का, software का, और practice का मैं उमीद करता हूँ, कि आप लोग इस course के अंदर मेरे साथ बहुत कुछ learn करेंगे और इंशाला ताला enjoy भी करेंगे